तो पिछले एपिसोड में सिंगजुन अपने लोगों के साथ नाइन कोल पैलेस में आ गया था, जहां पर बिंगली भी अपने बाकी एल्डर के साथ में उसे रोकने के लिए आ गई थी। इसके बाद वो सिंगजुन से कहने लगती है, मैं मानती हूँ कि तुम्हारे पास में बहुत सारे ट्रिक हैं, लेकिन फिर भी तुम्हारे पास में केवल यिन यांग रिल्म वाली कल्टीवेशन है। इसीलिए वो उसे धमकी देने लगती है कि अगर डायरेक्टली तुम अकेले ही अठारह लोगों के साथ में फाइट करोगे तब इसका सीधा मतलब है कि तुम अपने मौत की तलाश में हो। और अब ऐसी बातें करके बिंगली सिंगजुन का मजाक उड़ाना शुरू कर देती है। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि सिंगयुन को इसके किसी भी बात के बारे में चिंता नहीं थी और इसीलिए वो टियानचोंग और बाकी लोगों को यहाँ से आगे जाने के लिए कहता है। तभी हम देखते हैं कि बिंगली भी बिल्कुल ऐसा होते हुए नहीं देखना चाहती थी और इसीलिए वो अपने साथ वाले एल्डर से इनको रोकने के लिए कहती है। अब इसके इस बात को सुनकर ये लोग अपने पावर का यूज करने के लिए रेडी हो जाते हैं, लेकिन अब यह देखते ही सिंगयुन भी इनका सामना करने के लिए रेडी हो जाता है और इसके बाद वो अपने रिवर्स और टेक्निक का यूज करके इनके अटैक को रोक देता है। इसके बाद वो बिंगली से कहता है कि अगर तुम्हारे अंदर इतनी ज्यादा हिम्मत है तो तुम मेरा सामना करो, क्योंकि यहाँ पर तुम्हारा ओपोनेंट मैं हूँ। और अब इतनी बात करने के बाद वो अपने सभी शॉर्ट स्लेब को भी यहाँ पर बुला लेता है। अब इसे देखते ही बिंगली के साथ वाले सभी एल्डर काफी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि ये सभी शॉर्ट स्लेब बहुत ही पावरफुल नजर आ रहे थे। इधर सिंगयुन टियानचोंग और बाकी लोगों से कहता है कि सब कुछ प्लान के हिसाब से होना चाहिए, क्योंकि मैं सबसे पहले इन लोगों के साथ में डील करना चाहता हूं और उसके बाद फिर मैं तुम सभी को ज्वाइन करूंगा। अब इसके इस बात को सुनकर टियानचोंग और बाकी लोग यहां से अंदर चले जाते हैं, लेकिन अब यह देखते ही बिंगली भी बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी और इसके बाद वो इनको रोकने के लिए तुरंत ही जाने लगती है। लेकिन तभी सिंगयुन अपने कुछ शॉर्ट स्लेब के साथ में इनके सामने आ जाता है और फिर वो बिंगली से कहता है कि तुम्हारा ओपोनेंट मैं हूँ, इसीलिए सबसे पहले तुम मेरा सामना करो। अब इतनी बात कहने के बाद वो इनको डराने के लिए अपने पावर का यूज करने लगा था और फिर वो बिंगली का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि क्या तुम बाहरी हो। अब इस बात से बिंगली भी समझ गई थी कि वो इतनी आसानी से सिंगयुन को पार नहीं कर पाएगी, इसीलिए वो अपने लोगों से कहती है कि तुम उनके बारे में चिंता मत करो, क्योंकि वह तो केवल कुछ घमंडी लोग हैं और इसीलिए अगर वो टॉप पर जाना चाहते हैं तो तुम उनको जाने दो। तभी इसके इस बात को सुनकर इसके साथ वाली एक एल्डर काफी परेशान हो जाती है और फिर वो बिंगली से कहती है कि मास्टर सुई सेंग ने हमें माउंटेन को प्रोटेक्ट करने का ऑर्डर दिया था, इसीलिए चाहे यहाँ पर हमारे साथ में कुछ भी क्यों ना हो जाए, लेकिन हमें इसे किसी भी हालत में प्रोटेक्ट करना होगा। इसीलिए वो बिंगली से कहती है कि हमें इनको टॉप पर नहीं जाने देना चाहिए, नहीं तो हो सकता है कि ये लोग वहाँ पर कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि बिंगली को अपने ऊपर ओवर कॉन्फिडेंस आ गया था और इसीलिए वो इनसे कहती है कि तुम लोग इसके बारे में चिंता मत करो, क्योंकि हमें सबसे पहले सिंगयुन को मारने के ऊपर ध्यान देना चाहिए और अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो जाते हैं तो उसके बाद सब कुछ अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा।
लेकिन अब इसी के साथ वो इनका मजाक उड़ाना भी शुरू कर देती है और फिर कहने लगती है कि आखिरकार ये लोग तो केवल कुछ गिने चुने हैं, इसीलिए अगर किसी तरह से वो टॉप पर पहुंच भी गए तो कुछ नहीं कर पाएंगे और इस तरह से उनकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि सिंगयुन को इसके बातों के बारे में कोई भी चिंता नहीं थी और फिर वो इनसे कहने लगता है कि ten thousand cold ice formation के वजह से तुम सभी की कल्टीवेशन भले ही निर्वाणा रिल्म में पहुंच गई है, लेकिन अभी भी तुम्हारे पास में केवल यिन यांग रिल्म वाली कल्टीवेशन बेस है, जिसके वजह से तुम निर्वाणा लेवल वाले पावर का यूज नहीं कर पाओगे और इसीलिए इस बात से मुझे लगता है कि तुम हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। अब इस तरह से सिंगयू ने इन सभी का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया था और इसके बाद वो इनसे कहता है कि मुझे three thousand cold star ancient formation के बारे में भी पता है, इसीलिए अगर तुम अठारह लोग भी यहाँ पर हो तो क्या हुआ, लेकिन उसके बाद भी तुम हमें रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए वो इनसे कहता है कि इसके बाद भी तुम मुझे मारने के बारे में बात कर रहे हो, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि यह चीज बहुत ही ज्यादा हो गई। अब इसके बारे में सुनकर बिंगली भी काफी परेशान हो गई थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि सिंगयुन को इन सभी बातों के बारे में पता नहीं होगा। और इसके बाद वो उससे पूछती है कि तुम्हें three thousand cold star ancient formation के बारे में कैसे पता है। फिर हम देखते हैं कि सिंगयुन वैसे तो इनको बोलकर कोई भी जवाब नहीं देता, लेकिन इसके बाद वो अपने हैवी स्वॉर्ड के पावर का यूज करके three thousand cold star ancient formation को एक्टिवेट कर देता है और फिर कहता है कि यह फॉर्मेशन नाइन कोल्ड पहले से ही इनहेरिट हुआ था, जो कि असल में सेवेंथ रैंक वाला फॉर्मेशन है। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो यह चीज असल में किलिंग फॉर्मेशन भी है। इसके बाद वो आगे इनसे कहता है कि अगर एक बार यह फॉर्मेशन ओपन हो गया तब उसके बाद इसके अंदर से कोल्ड स्टार बाहर आने लगते हैं, लेकिन इसकी पावर इतनी ज्यादा खतरनाक होती है कि एक निर्वाणा लेवल वाला कल्टीवेटर भी इसके सामने ज्यादा देर तक नहीं टिक पाएगा और वो केवल कुछ ही समय में इसके सामने मारा जाएगा। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि इस फॉर्मेशन के अंदर से कोल्ड स्टार बाहर आने लगे थे, जिसे देख सिंगजुन सोचने लगता है कि मैं अपने प्रीवियस लाइफ में गेस्ट के रूप में यहाँ पर आया हुआ था, जिसके वजह से ही मुझे नाइन कोल पैलेस के कुछ सीक्रेट के बारे में पता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बिंगली के साथ वाले एल्डर इस बात से काफी परेशान हो गए थे और उनको समझ में नहीं आ रहा था कि सिंगयुन इन सभी बातों के बारे में कैसे जानता है। यह देख बिंगली तुरंत इन सभी को शांत हो जाने के लिए कहती है और फिर कहती है कि अगर सिंगयुन three thousand cold star ancient formation के बारे में जानता है तो क्या हुआ, और इसीलिए वो अपने सभी लोगों से कहती है कि हमें तुरंत ही अपने ग्रेट फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर लेना चाहिए, क्योंकि हम इसका यूज करके सिंगयुन को बहुत ही आसानी से मार देंगे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि सिंगयुन इनके इस अटैक का सामना करने के लिए भी रेडी था और इसके बाद वो इनसे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं केवल three thousand cold star ancient formation के बारे में ही जानता हूँ और क्या इसके अलावा मैं यहाँ पर किसी दूसरे चीज के बारे में तैयारी करके नहीं आया हूँ। अब इतनी बात कहने के बाद सिंगजुन अपने सभी शॉर्ट स्लेब को इशारा करता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये सभी अपने पावर को एक साथ में कंबाइन करना शुरू कर देते हैं और अब इस तरह से सिंगजुन की डेड सोल ड्वेलिंग उसके पास में आ जाती है। इसके बाद सिंगजुन तुरंत ही इसके पावर का यूज करना शुरू कर देता है और इस तरह से वो इन सभी को ग्रेट फॉर्मेशन को एक्टिवेट करने से रोक देता है। अब इस बात से इसमें से एक एल्डर बहुत ही ज्यादा परेशान हो गई थी और इसके बाद वो कहती है कि इसने तो अपने पावर का यूज करके फॉर्मेशन को बहुत ही आसानी से रोक दिया, जिसके वजह से हम तो इसे बिल्कुल भी एक्टिवेट नहीं कर सके। तब इस पर सिंगजुन इनसे कहता है कि अभी मेरे पास में जितनी ताकत है उसका यूज करके इस फॉर्मेशन को तोड़ना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है, लेकिन इसको रोकना मेरे लिए बहुत ही ज्यादा आसान था और इसीलिए मैंने अपने ताकत का यूज करके केवल इसे रोक दिया है। लेकिन अब सिंगजुन यह भी समझ गया था कि यह फॉर्मेशन सुई सिंह के कंट्रोल में नहीं है, बल्कि यह फॉर्मेशन किसी और के ही कंट्रोल में है। तब इसके इस बात को सुनकर बिंगली इसके ऊपर काफी गुस्सा हो जाती है और फिर वो उससे कहती है कि इसके लिए मास्टर सुई सिंह का यहाँ पर होना जरूरी नहीं है, क्योंकि तुम सभी को मारने के लिए केवल हम ही काफी हैं। अब इतनी बात कहने के बाद वो सिंगजुन के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गई थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि वो बाकी एल्डर के साथ में मिलकर सिंगजुन को बहुत ही आसानी से रोक देगी और इसीलिए वो अपने लोगों से कहती है कि यह ग्रीन फ्लेम यिन यांग रिल्म वाले कल्टीवेटर के अंदर से बाहर आ रही है, इसीलिए यह पावर ज्यादा देर तक यहाँ पर नहीं टिक पाएगी। और इसके बाद वो अपने लोगों से यह भी कहती है कि यह लड़का केवल शांत रहने का नाटक कर रहा है, जिसके वजह से तुम्हें उसके सामने डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इसीलिए वो इन सभी से कहती है कि तुम्हें उससे ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। और इसके बाद वो इन सभी के साथ मिलकर सिंगजुन के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि ये सभी एक साथ में मिलकर अपने पावर का यूज करने के लिए रेडी हो गए थे, जिसे देख सिंगजुन भी पहचान जाता है कि यह पावर सच में काफी खतरनाक है। और इसके बाद वो अपने किसी टेक्निक का यूज करके इनके सामने से गायब हो जाता है। अब इस तरीके से उसने इनके अटैक से खुद को जख्मी होने से बचा लिया था और इसीलिए ये लोग एक साथ मिलकर भी उसका कुछ नहीं कर पाए थे। यह देख ये सभी बात करने लगते हैं कि यह चीज तो कोई अजीब सा बॉडी टेक्निक लगता है, क्योंकि असल में यह चीज बहुत ही ज्यादा फास्ट थी, लेकिन अभी भी इन सभी को अपने ऊपर पूरा यकीन था और इसीलिए इनमें से एक एल्डर कहने लगती है कि अगर हम सभी एक साथ में मिलकर इसे लॉक कर दें तब उसके बाद यह सिंगजुन का बच्चा हमारा कुछ भी नहीं कर पाएगा और इस तरह से हम उसके इस सीक्रेट अटैक को मिटाने में कामयाब हो जाएंगे। तभी इसके इस बात को सुनकर सिंगजुन भी कहता है कि तुम्हारी बात बिल्कुल पूरी तरह से सही है, लेकिन बदकिस्मती से अब तुम्हें इसके लिए कोई भी चांस नहीं मिल पाएगा। और अब इतनी बात कहने के बाद वो तुरंत इसके सामने आ जाता है। अब इसको अपने सामने देखते ही एल्डर की हालत पूरी तरह से खराब हो जाती है और इसके बाद वो गुस्से में उससे कहती है कि क्या तुम पागल हो गए हो। और इसी के साथ वो अपने तलवार का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन हम देखते हैं कि सिंगजुन इसके अटैक से खुद को बहुत आसानी से बचा लेता है और इसके बाद वो अपने हैवी स्वॉर्ड का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है। अब इस तरह से वह एल्डर बहुत ही बुरे तरीके से जख्मी हो गई थी और इसी के साथ वो अपने मदद के लिए आवाज लगाने लगती है, लेकिन अब इस वक्त इसे बचाने के लिए यहाँ पर कोई भी नहीं आ पाता और इस तरह से सिंगजुन इस एल्डर को बहुत ही बेरहमी से मार देता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस बात से बिंगली की हालत भी पूरी तरह से खराब हो गई थी और इसके अलावा बहुत से एल्डर भी इस बात से काफी घबराने लगे थे। तभी अचानक से एक दूसरी एल्डर अपने घोस्टली क्लॉ मार्शल स्पिरिट का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि उसे अपने इस पावर के ऊपर बहुत ज्यादा घमंड था और फिर वो कहने लगती है कि अंडरवर्ल्ड का मेरा घोस्टली क्लॉ मार्शल स्पिरिट किसी को भी बहुत आसानी से फ्रीज कर सकता है। अब इतनी बात कहने के बाद वो फिर से सिंगजुन के ऊपर अपने इसी टेक्निक का यूज करना चाहती थी और इसी के साथ उसे लग रहा था कि वो इस तरीके से उसे बहुत ही आसानी से मार देगी, लेकिन अब इसके इस बात से सिंगजुन भी इसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था और इसके बाद वो अपने डेड सोल ड्वेलिंग के फायर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो खुद को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाती और इस तरह से सिंगजुन इसको भी बहुत ही आसानी से मार देता है, जिसके बाद अब यहाँ पर केवल उसका स्केलेटन ही बचा हुआ था। लेकिन अब इसी के साथ वो बाकी लोगों के ऊपर भी अटैक करने के लिए रेडी हो गया था और फिर वो इनसे कहता है कि अभी तो केवल दो ही लोग मारे गए हैं, लेकिन अभी मेरा असली एक्शन तो बाकी है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टियानचोंग और बाकी लोग मास्टर सुई सेंग को खोजने के लिए निकले थे और इस तरह से कुछ समय के बाद वो उसे खोजने में कामयाब भी हो जाते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि मास्टर सुई सेंग इस वक्त अपने फॉर्मेशन को एनर्जी दे रही थी और इसीलिए वो अभी इन सभी के ऊपर कोई ध्यान नहीं देती। लेकिन अब इन सभी को यहाँ पर देख मास्टर सुई सेंग की एल्डर इनके ऊपर गुस्सा होने लगती है और फिर वो गुस्से में इनसे कहने लगती है कि तुम्हारे सामने मेरी मास्टर है और तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम उसे सैल्यूट भी नहीं कर रहे। तब इसके इस बात को सुनकर टियानचुंग कहता है कि यही सुई सेंग है और इसी के साथ वो अपने सभी लोगों को रेडी हो जाने के लिए कहता है। इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।